हेलो साथियों, आप सबको मेरा नमस्कार। आज हम बात करने जा रहे हैं रीट भर्ती 2021 के बारे में और आज हम रीट लेवल टू एसएसटी का जो पेपर है वो हल करने वाले हैं। तो एसएसटी के इस पेपर, इस मॉडल पेपर में एसएसटी के साठ परसेंट होंगे। तो दोस्तों अगर आप रीट लेवल टू एसएसटी से तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों तो ही ये प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है, अन्यथा आप इस वीडियो को न देखें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इस वीडियो में हम जो एसएसटी लेवल टू है उसके साठ प्रश्नों को हल करेंगे। दोस्तों प्रत्येक प्रश्न की वो व्याख्या भी यहाँ दी गई है, लेकिन व्याख्या को मैं पढ़कर नहीं सुनाने सुनाने वाला हूँ। व्याख्या पढ़कर सुनाने में बहुत लंबा समय लगता है, तो अगर आपको व्याख्या पढ़नी हो तो वीडियो को बीच में रोक कर व्याख्या पढ़ सकते हैं, तो अन्यथा कोई बात नहीं। जिस प्रश्न में आपको कंफ्यूज हो उसी की व्याख्या आप पढ़ें। आज का हमारा पहला प्रश्न है और <clears throat> वैसे पेपर की दृष्टि से नाइन्टी वन इक्यानवे नंबर प्रश्न है। इसके अलावा जो नब्बे प्रश्न है वो आप सबको पता है, तीस प्रश्न शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित है और तीस प्लस तीस दो लैंग्वेज के प्रश्न, साठ प्रश्न वो हो गए। तो इसके अलावा जो साठ प्रश्न है वो आज हम हल करेंगे। पृथ्वी का कुल स्थलीय क्षेत्र का प्रतिशत है, पृथ्वी का कुल स्थलीय क्षेत्र है वो कितना प्रतिशत है? बत्तीस, तीस पॉइंट तीन, उनतीस और अट्ठाईस पॉइंट चार। तो साथियों आप सबको पता है इसका क्षेत्रफल है वो उनतीस प्रतिशत है और बाकी जो गोत्र प्रतिशत है वो जलमग्न क्षेत्र है। प्रश्न संख्या बानवे में देखते हैं, वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? समताप मंडल, क्षोभ मंडल, आयन मंडल, ओजोन मंडल। तो साथियों इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा क्षोभ मंडल। तो दोस्तों आपको पता भी होगा कि कौन सी किस प्रकार की परतें हैं। क्षोभ मंडल सबसे पहले है, समताप मंडल, ओजोन मंडल, आयन मंडल और वायुमंडल। इस प्रकार इनका दोस्तों क्रम है, तो आपको पता ही होगा। प्रश्न संख्या तिरानवे है, सभी बहिर्जनक भू आकृतिक प्रक्रियाओं के लिए एक सामान्य शब्दावली प्रयुक्त की जाती है, वह है। बहिर्जनिक भू आकृतिक प्रक्रियाओं के लिए दोस्तों ये ध्यान रखना है, पटल विरूपण, अपक्षय, कार्बोनेशन और अनाच्छान। तो साथियों इस प्रश्न का जो उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनाच्छान। वायुमंडल से आर्द्रता एवं तापमान में विषमताओं से उत्पन्न होने वाले अनाच्छान अपरदन और अपक्षय से होते हैं दोस्तों, और इन्हीं बहिर्जात बल या प्रक्रम को क्या कहा जाता है? अनाच्छान। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 94 है, जैवमंडल में जीव तथा पर्यावरण के मध्य रासायनिक तत्वों के चक्रीय प्रवाह को कहा जाता है। जैवमंडल में जीव और पर्यावरण के मध्य रासायनिक तत्वों के चक्रीय प्रवाह को गैसीय चक्र, जैव भू रासायनिक चक्र, जल चक्र, भू आकारिक चक्र। तो साथियों इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा जैव भू रासायनिक चक्र। ऑप्शन नंबर बी है वो करेक्ट हो जाएगा। अगर आप व्याख्या पढ़ना चाहें तो व्याख्या पढ़ सकते हैं। प्रश्न संख्या हमारा नाइन्टी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सी एक कायांतरित शैल है? आपको कायांतरित शैल है वो बतानी है, ऑप्शन है वो अगले पेज में है।
ऑप्शन नंबर एक है चूना पत्थर, संगमरमर, क्वार्टजाइट और स्लेट। तो साथियों इस प्रश्न का जो उत्तर है वो हो जाएगा चूना पत्थर। कायांतरित आपको चट्टान बतानी थी। रूपांतरित अथवा कायांतरित चट्टानें वे चट्टानें होती है जो अपने वास्तविक रूप से परिवर्तित हो चुकी होती है, जैसे शिस्ट, नाइस, एंथ्रेसाइट, कोयला, सर्पेंटाइन, क्वार्टजाइट, संगमरमर, स्लेट, फाइलाइट, हीरा आदि कायांतरित चट्टानों के उदाहरण हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 96 है। तो साथियों अगर ये ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। प्रश्न संख्या 96 है, हड़प्पा संस्कृति सिंधु घाटी सभ्यता के अभिलेख मुख्यतः किस वस्तु पर बने मिले हैं? जो हड़प्पा संस्कृति है सिंधु घाटी सभ्यता की जो अभिलेख है वो किस वस्तु पर मिले हैं ये बताना है। शिलाओं पर, मुहरों पर, स्तंभों पर, ताम्रपत्रों पर। तो साथियों आप सबको पता है ये मुहरों पर मिले हैं। आगे बात करें तो दोस्तों इसका जो काल है आप सबको पता है तेईस सौ ईस्वी पूर्व से सत्रह सौ पचास ईस्वी पूर्व है। रेडियो कार्बन विधि के द्वारा ये समय है वो निर्धारण किया गया है। प्रश्न संख्या 97 है, उत्तर वैदिक काल में आर्य संस्कृति का केंद्रीय स्थल था। उत्तर वैदिक काल की बात हो रही है और आर्य संस्कृति की केंद्रीय स्थल सप्त सिंधु प्रदेश, गंगा यमुना दोआब, मगध और दक्कन। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो उत्तर है वो ऑप्शन नंबर दो गंगा यमुना दोआब ये हो जाएगा। प्रश्न संख्या 98 है, भारत के प्राचीन नगरों का पतन नामक प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक हैं। भारत के प्राचीन नगरों का पतन, अर्बन डीके इन इंडिया 300 एडी से 1000 AD, Radha Kumud Mukherjee, Romila Thapar, D D Kosambi, Ramsharan Sharma. तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा रामशरण शर्मा। व्याख्या देख सकते हैं, रामशरण शर्मा द्वारा लिखित पुस्तक है जिसका प्रकाशन उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ। इस पुस्तक में तीसरी सदी से 1000 सदी के भारत के नगरों के पतन के बारे में चर्चा की गई है। तीसरी सदी से 1000 सदी के मध्य की जो नगर है उनकी बात है। तो दोस्तों ये प्रश्न वापस आ सकता है। हिंदू विवाहित महिलाओं का पृथक निवास एवं भरण पोषण अधिनियम कब पारित हुआ? हिंदू विवाह अधिनियम है दोस्तों आप सबको पता है 1955 है। तो इसके तहत जो पृथक निवास एवं भरण की बात हो रही है, जो उससे संबंधित जो आपके जो कानून है अधिनियम है उसकी बात है, उसको आपको बताना है कि कौन सा वो अधिनियम है। तो ये है दोस्तों आपके 1946, ऑप्शन नंबर तीन है, करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या सौ नंबर है, भारतीय समाज के इतिहास में अठारह सौ छप्पन का वर्ष महत्वपूर्ण सिद्ध हुआ क्योंकि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ, कन्यावध अधिनियम पारित हुआ, सती प्रथा के विरुद्ध अधिनियम पारित हुआ, डाकन प्रथा के विरुद्ध अधिनियम पारित हुआ। तो साथियों आप सबको पता है अठारह सौ छप्पन का जो वर्ष है महत्वपूर्ण क्यों था? हिंदू विधवा पुनर्विवाह, लॉर्ड डलहौजी आपको याद होंगे, उन्हीं के काल में ये कार्य हुआ था। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन। और बात की जाए तो इसको लागू करवाने वाले मुख्य भूमिका किसकी थी? लॉर्ड डलहौजी उस समय हमारे भारत में गवर्नर थे। तो प्रश्न इसका उत्तर है वो ऑप्शन नंबर एक कौन सा है? ऑप्शन नंबर एक है। इसके अलावा दो, दोस्तों देखें, ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में 26 जुलाई अठारह सौ छप्पन को हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन पारित किया गया।
ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, आपको याद रखना है, पारित किए गए इस अधिनियम के द्वारा हिंदू विधवा के पुनर्विवाह कर लेने पर उसके कानूनी अधिकारों को संरक्षण प्रदान किया गया। प्रश्न संख्या 101 है, भारतीय इतिहास में श्रेणी युग, श्रेणी युग किस काल के लिए प्रयुक्त होता है? गुप्त काल, कुषाण काल, मौर्य काल, मुगल काल। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा गुप्त काल। श्रेणी युग किसे कहते हैं? गुप्त काल को कहते हैं। प्रश्न संख्या 102 है, श्रवण बेलगोला स्थित बाहुबली की महान प्रतिमा का निर्माण किस काल में हुआ? श्रवण बेलगोला कर्नाटक में बाहुबली की महान प्रतिमा का निर्माण। होयसल, गंग, राष्ट्रकूट, चालुक्य। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा गंग वंश के शासनकाल में। आगे बात करें प्रश्न संख्या 103 है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इंडिका के लेखक हैं कौटिल्य, मेगस्थनीज, प्लिनी, विष्णुगुप्त। तो साथियों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा मेगस्थनीज। यूनानी शासक सेल्यूकस निकेटर के राजदूत मेगस्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक लिखी। और ये मेगस्थनीज कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य का दरबारी था, इसके दरबार में ये आया था। आगे बात करें प्रश्न संख्या 104 है, कंबुज स्थित अंग अंगकोरवाट का विष्णु मंदिर किसने बनवाया? Suryavarma first, Jayavarma fourth, Suryavarma second और यशोवर्मा थर्ड। तो साथियों इस प्रश्न का जो उत्तर है सूर्यवर्मा सेकंड। क्या है? कंबुज का अंगकोरवाट का विष्णु मंदिर किसने बनवाया? सूर्यवर्मा सेकंड ने बनाया। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 105 है, सम्राट अशोक के किस वृहद शिलालेख में पड़ोसी देशों का वर्णन है? पड़ोसी देशों का वर्णन कौन से अभिलेख में सम्राट अशोक के जो अभिलेख हैं या शिलालेख हैं? प्रथम, पंचम, अष्टम, तेरहवां। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा तेरहवां जो अभिलेख शिलालेख है उसमें पड़ोसी देशों का वर्णन किया गया है। आगे बात करें प्रश्न संख्या 106 की, रविंद्रनाथ टैगोर के किस उपन्यास का प्रमुख पात्र निखिल है? रविंद्रनाथ टैगोर के किस उपन्यास का प्रमुख पात्र निखिल है जो देशभक्ति से बढ़कर मानवता में विश्वास रखता है? शेषेर कविता, गोरा, योगायोग, घर बायरे। सो तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है घर बायरे। आप इसकी व्याख्या देख सकते हैं कि व्याख्या किस प्रकार की है। प्रश्न संख्या 107 है, हिंदुस्तान गदर पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? 1916, 1925, 1913, 1922। तो साथियों सबको पता है कि गदर पार्टी की स्थापना है वो गदर पार्टी लाला हरदयाल द्वारा 25 जून 1913 में सैन फ्रांसिस्को में गठित की गई। ऑप्शन नंबर 3 है करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या आठ एक सौ आठ है, दिरहम है सोने का सिक्का, तांबे का सिक्का, चांदी का सिक्का, मिश्रित धातु का सिक्का। तो साथियों जो दिरहम है वो क्या है? एक प्रकार का तांबे का सिक्का है। आगे बात करें अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 109 है, शेरशाह सूरी का अंतिम अभियान किस शासक के विरुद्ध था? कालिंजर, मारवाड़, रणथंभौर, मालवा। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो शेरशाह सूरी का जो अंतिम अभियान था वो कालिंजर के खिलाफ था। प्रश्न संख्या 110 है कि राजा राम मोहन राय के प्रयासों से बंगाल में सती प्रथा को किस अधिनियम के अंतर्गत निषेध घोषित किया गया? जैसे ही राजा राम मोहन राय नाम आए, सती प्रथा नाम आए और निषेध करने की बात आए तो, तो आपके सामने अठारह सौ उनतीस है वो बिल्कुल आपके सामने आपके दिमाग में आ जाना चाहिए। तो दो ये हुआ तो अठारह सौ उनतीस में था, लेकिन इसमें अधिनियम पूछ लिया है कि नियमन संख्या कितनी थी। तो साथियों इसका सही उत्तर हो जाएगा आपके सत्रह एडी अठारह सौ उन्नीस, ऑप्शन नंबर एक है वो सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ से भी प्रश्न दोबारा पूछा जा सकता है, इसको ध्यान से देख लें। प्रश्न संख्या एक सौ ग्यारह है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किस वर्ष किया गया? बहुत अच्छा प्रश्न है। भारत की जो प्रस्तावना है उसमें संशोधन बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। और आप सबको पता है इसमें तीन शब्दों को जोड़ा गया है। अब वो तीन शब्द कौन से हैं? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता जो शब्द है, ये शब्द हमारी प्रस्तावना में ऐड किए गए हैं बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या एक सौ बारह है, वह संवैधानिक, वन मिनट, वह संवैधानिक संशोधन जो शिक्षा के अधिकार से संबंधित है, शिक्षा से संबंधित बहुत अच्छा प्रश्न है, आप सब जानते ही होंगे। बयालीसवां, बावनवां, इकसठवां और छियासीवां। आप सबको पता है बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत प्रस्ताव में संशोधन हुआ था और बावनवें संविधान संशोधन के तहत दसवीं अनुसूची जोड़ी गई। इकसठवें संविधान संशोधन के तहत आप सबको पता है जो मतदान की आयु है इक्कीस से घटाकर अठारह की गई और छियासीवां संविधान संशोधन है उसके तहत शिक्षा के अधिकार को जोड़ा गया। छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार नौ छह से चौदह आयु वर्ग के विद्यार्थियों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा प्रदान करने से संबंधित है। इसके लिए दोस्तों ये इक्कीस ए अनुच्छेद इक्कीस ए में जोड़ा गया है, साथ ही ग्यारहवें मूल कर्तव्य के रूप में भी जोड़ा गया है और इसके अलावा नीति निर्देशक तत्वों में भी अनुच्छेद पैंतालीस ए में इसको शामिल किया गया है। तो आप इस बात को ध्यान रखें कि ये कहाँ कहाँ ऐड हुआ है। तो इस प्रश्न का उत्तर है वो हो जाएगा छियासीवां संविधान संशोधन। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या एक सौ तेरह है, किस समिति की सिफारिशों के को आधार मानकर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य जोड़े गए? बहुत सिंपल प्रश्न है। मूल कर्तव्य हमारे मूल संविधान में नहीं थे, इस बात को ध्यान रखें आप। जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में, उसके तहत दस मूल कर्तव्य जो है जोड़े जोड़े गए थे, वो कब जोड़े गए? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, दस मूल कर्तव्य जोड़े गए, भाग चार ए और अनुच्छेद इक्यावन ए, केवल दस मूल कर्तव्य, ग्यारहवां है वो बाद में ऐड किया जाता है। बा, इस बात को आप ध्यान रखना है। छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा जो ग्यारहवां मूल कर्तव्य है उसको बाद में जोड़ा जाता है। मूल कर्तव्य भी बाद में जोड़े जाते हैं, लेकिन जो ग्यारहवां मूल कर्तव्य है वो भी उसको भी बाद में ऐड किया जाता है। तो यहाँ से छोटा मोटा कहीं से भी प्रश्न बन सकता है। तो इस प्रकार इस उत्तर, इसका उत्तर हो जाएगा सरदार स्वर्ण सिंह समिति, ऑप्शन नंबर एक।
प्रश्न संख्या एक सौ चौदह है, भारत सरकार ने काका कालेलकर, काका जी तो बहुत अच्छे होते हैं हमारे, तो आपको प्रश्न भी बहुत अच्छा लगा होगा। काका कालेलकर को अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। नियुक्ति का वर्ष था उन्नीस सौ इक्यावन, तिरपन, पचपन, सत्तावन। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा उन्नीस सौ तिरपन। काका कालेलकर का संबंध किससे है? अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित है और उन्नीस सौ तिरपन में इनको अध्यक्ष बनाया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या एक सौ पंद्रह है, भारत के संविधान में धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है। धर्मनिरपेक्षता क्या का अर्थ क्या है? राज्य का अपना धर्म है, बिल्कुल गलत है। राज्य का धर्म से कोई संबंध नहीं है, राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है। राज्य सभी धर्मों को मान्यता देता है परंतु उसका अपना कोई धर्म नहीं है। बहुत अच्छा प्रश्न है और बहुत ही मतलब नंबर देखकर जाने वाला प्रश्न है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी है, इसका उत्तर हो जाएगा कि राज्य सभी धर्मों को तो मान्यता देता ही है, साथ में वह किसी एक धर्म को मान्यता प्रदान नहीं करता या उसका स्वयं का कोई अपना धर्म नहीं है। प्रश्न संख्या 116 देखते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और आप अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। प्रश्न संख्या 116 है, राज्यसभा का सदस्य चुने जाने के लिए प्रत्याशी की उम्र होनी चाहिए। राज्यसभा का सदस्य चुनने के लिए 25 साल, 35 साल, 30 साल, 21 साल। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो राज्यसभा के लिए 30 साल की उम्र चाहिए। आप सबको पता है 25 साल लोकसभा के लिए, 30 साल राज्यसभा के लिए, 35 साल राष्ट्रपति और राज्यपाल के लिए और 21 साल सबसे पहले मतदान की थी और अब आप बाद में इसको घटाकर इकसठवें संविधान संशोधन के तहत 18 कर दिया गया है। तो आगे बात करें दोस्तों, प्रश्न संख्या 117 है, भारतीय संविधान का चौवालीसवां संशोधन अधिनियम निम्नलिखित में से किस एक प्रधानमंत्री के समय किया गया? तो दोस्तों आप सबको पता है इंदिरा गांधी, चंद्रशेखर, चौधरी चरण सिंह, मोरारजी देसाई। जो चौवालीसवां संविधान संशोधन है भारतीय संविधान का चौवालीसवें संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में किया गया। इस समय मोरारजी देसाई के नेतृत्व में जनता पार्टी की सरकार थी। आप सबको पता है इंदिरा गांधी ने हमारे जो संविधान है उसमें काफ़ी फेरबदल कर दिया था बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत। तो उसके बाद में जैसे ही मोरारजी देसाई आए तो उन सबको वापस मतलब सही ढंग से करने के लिए वापस संशोधन किया जाता है। इस प्रकार चवालीसवां जो संशोधन है उन्नीस सौ अठहत्तर, इसके तहत वापस जो कई चीज़ें हैं वो संविधान में वापस सही की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं। इस प्रकार दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर है मोरारजी देसाई हो जाएगा। यहाँ बयालीसवां आ जाए तो इंदिरा गांधी होगा दोस्तों। दोस्तों आप ध्यान रखना। प्रश्न संख्या 118 है, सर्वोच्च न्यायालय का वह कौन सा न्यायाधीश था जिसके खिलाफ महाभियोग की प्रक्रिया आरंभ तो की गई लेकिन महाभियोग पास नहीं हो सका? बहुत अच्छा प्रश्न है। के जी बालकृष्ण, वी रामास्वामी, सौमित्र सेन, स्वतंत्र कुमार। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा वी रामास्वामी। बहुत अच्छा प्रश्न है और अब की बार भी आ चुका, आ सकता है। वी रामास्वामी 6 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी से 14 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे तक सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश रहे। वह भारत में प्रथम न्यायाधीश थे जिनको हटाने की प्रक्रिया प्रारंभ की गई परंतु हटाए नहीं गए।
तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि वी रामास्वामी एकमात्र ऐसे पहले न्यायाधीश थे जिनके खिलाफ महाभियोग की प्रक्रिया शुरू की गई। तो पहला और अंतिम हमेशा दोस्तों चर्चा में रहता है, आपको ध्यान है। प्रश्न संख्या 119 है, भारतीय संविधान की बारहवीं अनुसूची संबंधित है। पंचायती राज व्यवस्था से, नगर पालिकाओं से, केंद्र की भाषाओं से, केंद्र राज्य संबंधों से। तो दोस्तों आप सबको पता है कि जो बारहवीं अनुसूची है, बारहवीं अनुसूची का संबंध है नगर पालिकाओं से। इसी प्रकार ग्यारहवीं है वो पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित ग्यारहवीं अनुसूची का है, जो कि ये दोनों ही तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ी गई है। आपको सबको पता है दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था है उसका शुभारंभ हुआ था। उसी के तहत बाद में जो पंचायती राज अधिनियम है वो 1993 24 अप्रैल 1993 को ये अमेंड ये हमारे भारत देश में पारित हुआ था और ये कहा गया था कि आगे आने वाले एक साल में प्रत्येक राज्य वो इस व्यवस्था को लागू करेगा। और इसी चरण में 24 अप्रैल 1993 का ये अमेंडमेंट ये आदेश था केंद्र सरकार का, और उसी चरण में हमने तीन सौ चौंसठ दिन बाद मतलब 23 अप्रैल 1994 को राजस्थान में पूर्ण रूप से पंचायती राज व्यवस्था को लागू कर दिया। तो यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है कि भारत देश ने, भारत ने, केंद्र सरकार ने कब ये लागू किया था? 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को, और ये कहा गया कि आगे एक साल में आपको ये काम करना है। तो हमने क्या है तीन सौ चौंसठ दिन तो वेट किया, लेकिन जब एक दिन बचा तब हमने सोचा यार क्यों ना हम भी, हम भी कर लें। तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू होता है और हम कब करते हैं? 23 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। तो ये बात ध्यान रखनी, ये यहाँ से प्रश्न भी बनता है, कंफ्यूज भी होते हैं और प्रश्न गलत भी होता है, और जिसको एक बार ये चीज़ समझ में आ गई उसको ध्यान में भी रहता है। प्रश्न संख्या 120 है, वह कौन सा उपराष्ट्रपति था जिसका देहांत अपने कार्यकाल के दौरान हुआ? Doctor Radhakrishnan, V V Giri, B D Jatti, Krishnakant. तो साथियों इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कृष्णकांत। कृष्णकांत का जन्म 28 फरवरी 1927 को पंजाब में हुआ। 27 जुलाई 2002 को उनका उपराष्ट्रपति के पद पर रहते हुए निधन हो गया। तो दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 121 है, कक्षा कक्ष में सामाजिक अध्ययन को पढ़ाते समय निर्धारित कालांत समय का कितना भाग स्वयं के कथन निर्देशन पर लगना चाहिए? तो दोस्तों आप अगर कक्षा में पढ़ा रहे हैं तो उसका जो संपूर्ण जो टाइम है उसका कथन निर्देशन पर कितना टाइम निर्धारित है? चालीस प्रतिशत, साठ, पचास और बीस प्रतिशत। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है चालीस प्रतिशत हो जाएगा, मतलब चालीस प्रतिशत भाग है वो आपका कथन निर्देशन में लगना चाहिए। और जो साठ प्रतिशत भाग है प्रश्न पूछने, विचार एवं मतों को स्पष्ट करने में और भावनात्मक प्रदर्शन में व्यतीत करना चाहिए। ये प्रश्न और आ सकता है, ध्यान रखना। प्रश्न संख्या 122 है, मूल्यांकन की प्रक्रिया है उद्देश्यों की उपलब्धि के विस्तार का निर्धारण, परिणामों की गुणवत्ता व मूल्यों का निश्चय करना, अनुदेशन के परिणामों की तुलना करना, उपयुक्त सभी। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा उपयुक्त सभी। ये सभी कारण है, ये मूल्यांकन की प्रक्रिया के भाग होते हैं। प्रश्न संख्या 123 है, सामाजिक अध्ययन शिक्षण में शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग पाठ को लंबा करता है, छात्र ऊबने लगता है, उपयुक्त दोनों कथन असत्य है, उपयुक्त दोनों कथन ए और बी सत्य है। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, उपयुक्त दोनों कथन असत्य है। क्योंकि दोस्तों जो शिक्षण अधिगम सामग्री हम काम में लेते हैं उससे पाठ लंबा, पाठ को लंबा करना हमारा उद्देश्य नहीं होता, पाठ को अच्छी तरीके से बालकों को समझाना उद्देश्य होता है। तो उससे बालकों को क्या समझने में मदद मिलती है और छात्र है उसमें रुचि लेने लगते हैं, ऊबने नहीं लगते। इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न प्रश्न संख्या एक सौ चौबीस है, प्रोजेक्ट विधि को सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने शिक्षा प्रणाली का व्यवहारिक रूप दिया? प्रोजेक्ट विधि की बात हो रही है और वैज्ञानिक शिक्षा प्रणाली में व्यवहारिक रूप से किसने लागू किया? Dewey, W H Kilpatrick, Stevenson, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो साथियों इस प्रश्न का उत्तर है W H Kilpatrick, option number दो है वो करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या एक सौ पच्चीस है, निम्न का सही मिलान कीजिए। B S Bloom, Herbart, Morrison, Hunt. तो आपको मूल्यांकन आयाम, स्मृति स्तर, बोध स्तर, चिंतन स्तर, इनका संबंध किस प्रकार से है आपको ये बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन नंबर ए, आपके ऑप्शन नंबर सी होगा कि बी एस ब्लूम है उनका मूल्यांकन आयाम है, हर्बर्ट का स्मृति स्तर है, मॉरिसन का बोध स्तर है, हंट का चिंतन स्तर है। बहुत अच्छा प्रश्न है, ये दोबारा भी प्रश्न आ सकता है, ध्यान रखें दोस्तों। प्रश्न संख्या एक सौ छब्बीस है, मूल्यांकन आयाम के तीन निम्न तीन सोपान होते हैं। शैक्षिक उद्देश्यों का निर्धारण करना, अधिगम के अनुभव प्रदान करना, व्यवहार परिवर्तन का मूल्यांकन करना। यह उपयुक्त तीनों सोपान निम्न में से किसके द्वारा दिए गए, ये आपको बताना है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर एक है B S Bloom, Herbart, Skinner, Thorndike. तो दोस्तों बी एस ब्लूम शिक्षा को त्रिपदी मानते हैं, इन्हें मूल्यांकन के सोपान कहा जाता है। इसलिए दोस्तों इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, इसका जो ये आपके त्रिआयाम है, आप देख सकते हैं त्रिपदी मूल्यांकन के उपकरण एक तरफ दे रखे हैं, शिक्षक उद्देश्य, अधिगम अनुभव। प्रश्न संख्या एक सौ सत्ताईस है, कौन सा अजैव संसाधन नहीं है? मृदा, चट्टान, पौधे, खनिज। तो इस प्रकार इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। बिल्कुल सरल प्रश्न था और आप मुझे मालूम है आपको ये आ भी रहा होगा। प्रश्न संख्या एक सौ अट्ठाईस है दोस्तों, इसमें आपके कितने प्रश्न सही होते हैं ये मुझे जरूर बताना। कौन सा कथन सही नहीं है? मृदा निर्माण के मुख्य कारण जनक सेल का स्वरूप और जलवायु कारक हैं, ये बिल्कुल सही है। ह्यूमस मृदा के सबसे गहराई वाले भाग में पाई जाती है, ये गलत है दोस्तों। अगला प्रश्न ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर सी है हमारा, उच्चावच तुंगता और ढाल मृदा के संचय को निर्धारित करती है, सही है। खनिज एवं जैविक पदार्थों का सही मिश्रण मृदा को उपजाऊ बनाता है, बिल्कुल सही है। धरातल के ऊपर पाए जाने वाले जैविक तत्वों के मिट्टी में दबने के बाद ये पदार्थ रासायनिक क्रियाओं के परिणाम स्वरूप ह्यूमस में परिवर्तित हो जाते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार जो ऑप्शन नंबर बी था, ह्यूमस मृदा के सबसे गहराई वाले भाग में पाई जाती है, ये गलत था क्योंकि ह्यूमस है वो ऊपरी भाग में ही पाई जाती है। प्रश्न संख्या एक सौ उनतीस है, निम्नलिखित में से विश्व का कौन सा देश अग्रणी तांबा उत्पादक है? अग्रणी तांबा उत्पादक दक्षिण अफ्रीका, चिली, ऑस्ट्रेलिया, घाना। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सॉरी हाँ ऑप्शन नंबर बी चिली। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 130 है, कौन सा परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है? भूतापीय ऊर्जा, पेट्रोलियम, जल विद्युत, प्राकृतिक गैस। दोस्तों आपको परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है वो बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा भूतापीय ऊर्जा। ऊर्जा के स्रोतों को परंपरागत तथा नवीकरणीय स्रोतों में विभाजित किया जाता है। परंपरागत स्रोतों में पेट्रोलियम, कोयला, काष्ठ ईंधन, प्राकृतिक गैस शामिल है, जबकि नवीकरणीय स्रोतों में भूतापीय, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा आदि को शामिल किया जाता है। प्रश्न संख्या 131 है, कौन सा सुमेलित नहीं है? स्थानांतरित कृषि और देश बताना है आपको। मिल्पा मेक्सिको, झूमिंग उत्तर पूर्वी भारत, रोका ब्राजील, लदांग श्रीलंका। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा लदांग श्रीलंका, ये आपके गलत हो जाएगा, बाकी सब सही है। प्रश्न संख्या 132 है, प्रायद्वीपीय भारत का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? डोटाबेटा, अनाईमुडी, महेंद्रगिरी, कोडाई, कोडाई कनाल। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा अनाईमुडी। ये जो प्रायद्वीपीय भारत है, दक्षिणी भारत है, उसका सबसे सर्वोच्च शिखर है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 133 है, भारत के किस भाग में सबसे पहले मानसून प्रवेश करता है? केरल, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, पश्चिमी बंगाल और तमिलनाडु। तो साथियों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, केरल में। सबसे पहले जो केरल है वहां मानसून प्रवेश करता है। प्रश्न संख्या 134 है, भारत के किस प्रदेश में उष्णकटिबंधीय वर्षावन मिलते हैं? उष्णकटिबंधीय वर्षावन मालवा का पठार, कर्नाटक, पूर्वी घाट, उत्तरी पूर्वी घाट, उत्तरी पूर्वी भारत। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है, जो उष्णकटिबंधीय वर्षावन मिलते हैं वो कहाँ मिलते हैं? उत्तरी पूर्वी भारत में। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 135 है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा एक लोहा इस्पात उद्योग का केंद्र नहीं है? बेंगलोर, सेलम, डोलवी, दुर्गापुर। तो साथियों ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है, बेंगलोर इसका उत्तर सही है, क्योंकि बाकी जगह जो लोहा इस्पात उद्योग के केंद्र है वो उपस्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 136 है, 2011 में अधिकतम और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले भारत के राज्य थे। बहुत सीधा फैक्ट पूछा है, तो दोस्तों ये प्रश्न डिलीट होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या एक सौ सैंतीस है, बोराट का पठार स्थित है रघुनाथगढ़ और नाहरगढ़ के मध्य, अचलगढ़ और देलवाड़ा के मध्य। नंबर तीन है कुंभलगढ़ और गोगुंदा के मध्य, जयगढ़ और नाहरगढ़ के मध्य। तो दोस्तों इसमें जो भोरट का पठार है दोस्तों गोगुंदा, उदयपुर व कुंभलगढ़ राजसमंद के मध्य स्थित है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन है करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या एक सौ अड़तीस है, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान में परंपरागत जल संरक्षण की विधि नहीं है? खड़ीन, टांका, टोबा, नाली। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है नाली। बाकी सब ये परंपरागत जल के संरक्षण की विधियां हैं। प्रश्न संख्या एक सौ उनचालीस है, कौन सा सुमेलित नहीं है? खनिज है टंगस्टन, डेगाना, सीसा और जस्ता, राजपुरा दरीबा, तांबा, सिंगाना, अभ्रक और जामसर। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा अभ्रक, जामसर। ये सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सही है। प्रश्न संख्या एक सौ चालीस है, राजस्थान में कौन सा रसायन रसायन उद्योग का केंद्र नहीं है? डीडवाना, सवाईमाधोपुर, कोटा, अलवर। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा option number B Sawai Madhopur. बाकी जगह रसायन उद्योग के केंद्र है कौन कौन से हैं? सोडियम सल्फेट कारखाना डीडवाना में, Shri Ram fertilizers and chemical works limited Kota में, मोदी केमिकल्स अलवर में। प्रश्न संख्या एक सौ इकतालीस है, 2011 में राजस्थान के कौन से जिलों में 500 से अधिक जनसंख्या घनत्व था? जयपुर अलवर, भरतपुर दौसा, जयपुर भरतपुर, जयपुर दौसा। बहुत सिंपल प्रश्न है। तो दोस्तों 500 से अधिक की बात हो रही है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन जयपुर भरतपुर। ऑप्शन नंबर तीन है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या एक सौ बयालीस है, किस प्रांतीय प्रांत के प्रजामंडल ने उन्नीस सौ छत्तीस में कृष्णा दिवस मनाया था? बहुत अच्छा प्रश्न है और दोस्तों बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। उदयपुर, कोटा, अगले ऑप्शन देखते हैं, करौली और जोधपुर। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा जोधपुर। जोधपुर प्रजामंडल ने एक विधवा कृष्णा के अपहरण राज परिवार से संबंधित लोगों द्वारा का विरोध किया तथा देश के विभिन्न भागों में कृष्णा दिवस मनाने का आह्वान किया गया। अगला बहुत अच्छा प्रश्न है, अगला एक सौ तैंतालीस नंबर प्रश्न है और बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, चाहे कोई सा भी एग्जाम हो। प्रश्न संख्या एक सौ तैंतालीस है, राजस्थान के किस जिले में युद्ध संग्रहालय की स्थापना अगस्त 2015 में की गई? सीकर, जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जैसलमेर। दोस्तों युद्ध संग्रहालय आप जानते हैं जैसलमेर में है, लेकिन इसकी स्थापना कब की गई ये भी ध्यान रखें, अगस्त 2015 में। प्रश्न संख्या एक सौ चौवालीस है, कवि बांधव की उपाधि किस चौहान शासक को प्राप्त थी? कवि बांधव बहुत बार प्रश्न है, वो एग्जाम में पूछा जा चुका है। विग्रहराज चतुर्थ, पृथ्वीराज चौहान तृतीय, अर्णोराज, अजयराज। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है कवि बांधव कौन कहलाता था? विग्रहराज चतुर्थ। प्रश्न संख्या दोस्तों आप सबको पता होगा अजमेर के चौहान शासक बीसलदेव है, इन्हीं को विग्रहराज चतुर्थ के नाम से जाना जाता था और ये चौहान वंश का स्वर्ण युग कहलाता था। विग्रहराज चतुर्थ को विद्वानों का आश्रयदाता होने के कारण कवि बांधव की उपाधि दी गई। अभी कवि बांधव का अर्थ क्या था? विद्वानों का आश्रयदाता होना। प्रश्न संख्या एक सौ पैंतालीस है, कर्नल जेम्स टोड ने अपना यात्रा वृत्तांत ट्रेवल्स इन वेस्टर्न इंडिया किसे समर्पित किया? Lord William Bentinck, Lord Minto, William Hunter Blair, Yati Gyanchandra. जो कर्नल जेम्स टोड थे वो राजस्थान के इतिहास के जनक भी कहलाते हैं। तो दोस्तों इसके इन्होंने अपनी जो पुस्तक है वो किन्हें सौंपी, ये प्रश्न है। तो दोस्तों इसमें जो कर्नल जेम्स टोड है वो अपनी जो ट्रेवल्स इन वेस्टर्न इंडिया नामक जो पुस्तक है वो किसे सौंपी थी? तो मैं आपको बता दूं कि जो ये इनकी पुस्तक है इन्होंने लिख तो दी थी लेकिन इसका प्रकाशन नहीं हुआ था और ये किसी को समर्पित नहीं की गई थी और इनकी मृत्यु के बाद में अठारह सौ उनचालीस में इसका प्रकाशन किया जाता है। तो दोस्तों ये प्रश्न बिल्कुल नहीं सही नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, आभानेरी तथा राजौरगढ़ के कलात्मक वैभव किस काल के हैं? गुर्जर प्रतिहार, चौहान, गुहिल, सिसोदिया, राठौड़। तो दोस्तों प्रश्न संख्या एक सौ छियालीस का उत्तर हो जाएगा गुर्जर प्रतिहार। आभानेरी दौसा में जो स्थित है वहां की जो कलात्मक वैभव है किस काल के हैं? गुर्जर प्रतिहार के। प्रश्न संख्या एक सौ सैंतालीस है, सामाजिक अध्ययन अध्ययन करता है व्यक्ति के आर्थिक संबंधों का, व्यक्ति के राजनीतिक संबंधों का, व्यक्ति के सामाजिक संबंधों का, व्यक्ति के सामाजिक भौगोलिक संबंधों का। दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके इन तीनों में ही नहीं है, क्योंकि दोस्तों सामाजिक अध्ययन है वो एक व्यक्ति का आर्थिक संबंधों का भी करता है, राजनीति का भी करता है, सामाजिक का भी करता है, भूगोल का भी करता है। तो दोस्तों समस्त प्रकार का जो अध्ययन है वह एक व्यक्ति का अध्ययन करता है। कौन करता है? सामाजिक अध्ययन, समाज का अध्ययन। और दोस्तों आप सबको पता है समाज, आप मैं आपको एक प्रश्न पूछूंगा कि सामाजिक अध्ययन किसे कहते हैं, तो दोस्तों आप अपना कमेंट में जरूर लिखें कि सामाजिक अध्ययन किसे कहते हैं। देखें आपको कितना क्या आता है। आप रीट लेवल टू से एग्जाम दे रहे हैं, आपको ये मालूम तो होना चाहिए कि सामाजिक अध्ययन किसे कहते हैं या सामाजिक अध्ययन में किसका अध्ययन किया जाता है। तो दोस्तों ये कमेंट में जरूर लिखेंगे। ये प्रश्न है वो बोनस के रूप में दिया जाता है, इसमें इन सभी का संबंध है। मैंने बता तो दिया है, लेकिन फिर भी मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि इसका सही उत्तर क्या होगा। प्रश्न संख्या 148 है, सामाजिक अध्ययन के संप्रदाय को सामाजिक अध्ययन वह अध्ययन है जो मानव जीवन के रहन सहन के ढंगों, मूलभूत आवश्यकताओं, क्रियाओं जिनमें मानव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए संलग्न रहता है तथा संस्थाओं जिनका उसने विकास किया है का ज्ञान प्रदान करता है, किसके द्वारा बताया गया। ये जो परिभाषा दी गई है ये परिभाषा किसकी है ये आपको बताना है। Wesley, John Michaelis, M P Moffat, encyclopedia of education research. तो दोस्तों आपको बताना है कि ये परिभाषा है वो किसने दी है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा encyclopedia of education research, option number D है वो करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या एक सौ उनपचास है, वन फोर्टी नाइन है, सामाजिक अध्ययन के क्षेत्र के अंतर्गत निम्न में से किस तथ्य का अध्ययन किया जाता है? सामाजिक अध्ययन के क्षेत्र के अंतर्गत समाज संबंधी अध्ययन, मानवीय संबंधों का अध्ययन, नागरिकता की शिक्षा या सभी। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त सभी। मतलब जो सामाजिक अध्ययन है इसके अंदर किसका अध्ययन किया? समा-, समाज संबंधी अध्ययन, मानवीय संबंधों का अध्ययन है, नागरिकता की शिक्षा, मतलब समस्त प्रकार का अध्ययन है वो किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 150 है, सामाजिक अध्ययन के अध्यापक से ज्ञान देते समय निम्न में से किन किन तथ्यों की अपेक्षा रखना स्वाभाविक है? विशिष्ट बातों तथा वस्तु के संबंध में स्पष्ट विचार, सामान्य पदों, गुणों की अवधारणा, तथ्य, नियम, परिभाषा, विधा, प्रविधि की स्थापना, उपयुक्त सभी। तो साथियों इस प्रश्न का सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर डी है कि सामाजिक अध्ययन का अगर अध्यापक कोई ज्ञान दे रहा है तो इन सभी चीज़ों को उसको शामिल करना चाहिए या सभी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों ये थे 91 से 150 तक के जो प्रश्न हैं वो हमने हल किए हैं, जो कि रीट लेवल टू एसएसटी सब्जेक्ट से संबंधित है। और आप अगर अंग्रेजी से एसएसटी से दे रहे हैं तो भी दोस्तों आपके लिए काम ये काम के हैं। दोस्तों दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और कमेंट में लिखें कि ये वीडियो कैसा लगा। तो दोस्तों अगर आपको ये अच्छा लगा है तो इसी प्रकार का जो मॉडल टेस्ट पेपर है वो हम हर दो दिन में, हर दूसरे दिन एक मॉडल टेस्ट सीरीज है वो लेकर आएंगे, लेकिन वो आपके कमेंट पर निर्भर करेगा कि ये वीडियो आपको कितना पसंद आया है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।